आज फिर से 6 टॉपिक्स का जो सब्जेक्ट वाला एपिसोड है वो हम लोग देखेंगे लेकिन आगे बढ़ने से पहले सबसे पहले आप स्क्रिंशॉट ले ले यह जो टॉपिक्स हैं इसके आप हमड़ जाते हैं आप इनके स्क्रिंशॉट अच्छे से ले ले अब टॉपि में कोई भी कमी छोड़कर आपको नहीं पढ़ाई करना है आप ऐसा पढ़ें कि एक्जाम में अब इससे प्रश्न बन जाएं और देखिए 6 टॉपिक्स पहले तो 10 हम लोग लेते थे तब काफी टफ था अब 6 टॉपिक्स हैं तो 2-3 बारा पढ़ें इससे प्रश्न भी हम आपके पास यह सेट्स लेकर आएंगे और तब दूद का दूद पानी का पानी हो जाएगा तो हमें अब किसी तरह के कोर का सर नहीं छोड़ना है इस अपनी तैयारी में ताके एक्जाम में हमारे लिए बेस्ट आप्शन्स हो हम सही सही आंसर कर पाएं अब आज को जो टॉपिक है वो है हिस्ट्री का पहला टॉपिक मद इश्या से संपर्क यानि सेंट्रल इश्या से किस तरह से भारत का संपर्क बना कौन-कौन से वो इन्वेडर्स थे आकरमन कारी थे वो किस रूप में आये क्या-क्या इन्होंने किया किस तरह से उत्तर पह प्राश्चिम में उन्होंने शासन किया फिर उत्तर भारत में इन करने का प्रयास किया इंडो युनानी कौन थे किसने सबसे पहले सोने के सिक्के जारी किये किसने पांच-पांच शाखाओं में भारत में शासन किया किसने कैलेंडर चलाया कौन ऐसा था जिसने भारत में एक कैलेंडर चलाया तो यह सब आप बहुत सारे इसमें फैक्ट्स हैं यह आप सेंटरल इश्या से मादेश्या से विदेश्यों का जो संपर्क भारत से हुआ यह बड़ा सेक्षन है जो मौरियत्तर काल की सबसे महत्पूर्ण घटना करा मैं यह पोस्ट मौरियन पिरियेड का यह बड़ाई महत्पूर्ण पक्ष है जब सेंटरल इश्या से भारत का संपर्क बना खैबर पास से हिमालियन रीजन से उत्तर पश्चिन से नौर्थ विस्ट से यह भारत में इन करते हैं और किस तरह से इन्हों ने उस वक्त शासन वैस्था में कई सारे परिवर्तन किये दू गया कि इसके बाद ये घटना करम है 1905 से लेकर 1917 तक 1907 तक क्यों 1905 ही क्यों 1905 इस लिए के बंगाल का विभाजन हुआ और 1917 इसलिए कि मॉन्टेग्यू चैंप्स फॉर्ड रिफॉर्म जो आया 1909 का एक्ट उसके लिए 1917 में मॉन्टेग्यू का डिक्लारेशन मॉन्टेग्यू घोशना हुई थी तो ये हम लोग करेंगे 1905 से लेकर 1917 तक अब देखें 1906 में मॉन्टेग्यू की अस्थापना है 1909 में मॉरले मिंटो है 1911 में दिल्ली दर्बार है 1916 में कॉंग्रेस मॉस्लिम लीग का समझाता है पलस होम रूल आंदोलन है तो ये सब लास्ट में मॉन्टेग्यू की खोशना है बहुत इंपॉर्टन फेज है तो ये आप करें गरम दल का फेज भी हम इसे कहते हैं ये गरम दल का फेज भी कहलाएगा जब 1905 से लेकर 1917 के बीच बहुत सारी घटना करम आए और कॉंग्रेस में फूठ हुआ इंडिया निशनल कॉंग्रेस जो 1230 संग्राम की सबसे बड़ी संसाती है उसमें स्प्लिट हुआ ये कैसा स्प्लिट हुआ क्या क्या घटना करम हुए याद रखें इस वक्त कॉंग्रेस को जो अध्यक्ष है 1905 से 6-7 तीन आपको ध्यान रखना है कॉंग्रेस के भार जैनि м consulted एंद for हुआं एंड प्रवर्वнок बहुत है सारे बर्वाण परवेत जॉआला मुकी परवत कर otras चार इंपॉर्ट ऐने फोल्ड मौनें प्लॉक मौनें फोल्कनिक मौनें रेसिडियोल मौनें ये चार आप करें कौं सा मौंटेम किस ग्रूप में आता है प्रीमंजारों किस ग्रूप का है? Black Forest, Black Mountain, किस ग्रूप का है? ये सब आप करेंगे. बहुत important है. पठार बहुत छोटा है. पठार बहुत छोटा है. पठार आसानी से एक पेज में भी नहीं है. आदे पेज में है. तो यह आप कर लेंगे. समझ लें सिर्फ. deputy ministers kep man30 सवतंत्र प्रभार ये सब क्या है independent जो departments मिलते है wszystkie किसे किया होता है किस अनुशेद में है articles important को भी आपको जैन में रखना चाहिए और पलबस इसमें सबसे important वो है prime minister भाउत बहुत important prime minister के section को आप अच्छे से आप करेंगे इसमें तो ये बड़ा important section है और पांचमा section है science का ये हमने लिया है vitamins or diseases यानी vitamin और मानव रोग अब देखे vitamins के सारे chemical जो name है वो आप धियान रखेंगे plus किस vitamin की deficiency से कौन सा रोग होता है किस vitamin को हम क्या कहते है ये समाध़ पून है plus किस जो रोग है diseases है ये अलग से आपको करना है कि कौन सा disease viral है bacterial है fungal है protozoid तो ये सब आप ये करेंगे disease पर बहुत important है very very important इससे आप बहुत अच्छे से करें एक दिन में नहीं होगा ये ये आप कर section बिहार का है ये है बिहार में स्वदेशी और क्रांतिकारी कतिविदिया स्वदेशी अंदोलन और क्रांतिकारी कतिविदिया बिहार के संदर्द में स्वदेशी और जो बंगाल विवाजन हुआ स्वदेशी मूवमेंट जो चला तो बिहार पर किसके repercussions क्या थे और दूसर पर उसका क्या इंपेक्ट पड़ा उने 105 के आस पास का आप करें तो यह आप कर लें बहुत बहुत इंपॉर्टेंट सेक्शन्स यह हैं टाइम दें थोड़ा सा मन लगा करें इसका बेनेफिट आपको मल्टी फोल्ड मिलेगा ऐसी मेरी आश्या तो आज के इस six topics को यहीं पर आएंगे आप इसे अच्छे से करें इस पर टेस्ट भी लगातार आएंगे अब आएंगे रेगुलर आएंगे हमारा प्रियास है शेडूल थोड़ा टाइट हो जाता है कई सारे घटना क्रेम सामने आ जाते हैं लेकिन इस पर टेसरी भी आते रहेंगे करिंट का जो सेक्श